नमस्कार दोस्तों, welcome to Hit TV Indian Health. क्या बदलते मौसम में आपके गले में भी ज्यादा बलगम आ रहा है? इस चाय से कर सकते हैं जांच। आमतौर पर ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम अधिक होता है। धुएं के कारण खांसी और नाक बंद होने की भी समस्या होती है। यहाँ तक कि जो लोग उपवास कर रहे हैं उनके लिए भी अच्छा है। इसके कारण उन्हें खाना पीना और यहाँ तक कि खांसने में भी दिक्कत होती है। इस कफ को साफ करने में लौंग अच्छा काम करता है। ठंड के मौसम में सांस संबंधी समस्याओं के लिए मेथी बहुत फायदेमंद होती है। चाहे कितना भी दवाएं निगली जाए, दुष्प्रभाव अधिक होते हैं। आयुर्वेद में लौंग को स्वस्थ समस्याओं को कम करने के लिए औषधि के रूप में उपयोग किया जाता है। लौंग से बनी चाय पीने से कफ कम हो सकता है। एक कटोरे में दो कप पानी ले और इसे गैस पर रखकर अच्छे से उबाले। अब इसमें अदरक का एक छोटा टुकड़ा, दालचीनी, तीन लौंग डालकर अच्छे से उबाल ले। जब यह अच्छे से उबल जाए तो गैस बंद कर दे और इसे छान कर एक गिलास में निकाल ले और इसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर पी ले। इस चाय में कफ को गलाने की शक्ति होती है। इसे पीने से सारा कफ निकल जाएगा। इस लौंग की चाय में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इससे सर्दी, खांसी और बुखार कम हो जाता है। साइनस के मरीजों को भी लौंग की चाय नियमित रूप से पीने से राहत मिलती है। जब आप इस लौंग की चाय पीते हैं तो आपको राहत मिलेगी, क्योंकि करेला में कफ को गलाने की शक्ति भी होती है। इस लौंग की चाय पीने से जी मिचलाना, बदहजमी, मतली और उल्टी भी कम होती है। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ।